अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर एट का ए हमने सॉल्व कर लिया। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट का बी पार्ट। इसमें वो कह रहा है रॉबर्ट is travelling, ये भी स्पीड, टाइम और डिस्टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। Robert is travelling on his cycle and has calculated to reach point A at two P M if he travels ten kilometer at the speed of ten kilometers. He will reach there at twelve if he travels at fifteen kilometers. At what speed must be traveled to reach point A at one P M? अब यहाँ पे वो कह रहा है कि अगर रॉबर्ट जो है वो दस किलोमीटर की स्पीड से चलेगा तो दो बजे पहुंचेगा पॉइंट ए पे, और पंद्रह किलोमीटर की स्पीड से चलेगा तो बारह बजे पहुंचेगा। तो बताएं कि कितनी स्पीड से वो चले कि वो दोपहर के एक बजे पहुंच जाए पॉइंट ए पे। तो let's start. आपको पता है कि speed is equal to distance upon time upon time. अच्छा जी, से सपोज फॉर सेक यहां से वो स्टार्ट करता है और ये पॉइंट ए है, यहां से स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। अच्छा जी, डिस्टेंस कितना है, हम अज्यूम कर लेते हैं कि डिस्टेंस कितना है, x है। अच्छा, अगर वो कितनी स्पीड से जाता है, वो जाता है टेन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो कितने बजे पहुंचेगा, वो पहुंचेगा तकरीबन दो बजे। और वो पंद्रह की स्पीड से जाता है तो वो पहुंचता है तकरीबन बारह बजे। और बताएं कि वो किस स्पीड से जाए कि वो पहुंचे कितने, एक बजे। ठीक है जी, this is the question. अब आ जाते हैं, स्पीड कितनी है, टेन किलोमीटर पर आवर, और डिस्टेंस हमें मालूम नहीं है और टाइम भी हमें मालूम नहीं है कि कितना टाइम लग रहा है। तो इस हिसाब से आपकी पहली इक्वेशन बन जाएगी x is equal to ten t, यहां से हमने निकाला। दूसरी जो है fifteen kilometres, fifteen kilometres is equal to x upon, अब यहां पे टाइम कितना हो गया, फिफ्टीन के हिसाब से टाइम जो है वो दो घंटे कम हो गया, दो घंटे पहले पहुंचा था, जितना पहले टाइम लग रहा था टी, अब उससे दो घंटे पहले पहुंच रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा, टी माइनस टू। और यहां से हमें क्या पता चला कि X will is equal to fifteen bracket में t minus two. अच्छा जी, अब आपको पता है कि x की वैल्यू क्या है, टेन टी, तो हम टेन टी यहाँ पे पुट कर देते हैं, ten t is equal to fifteen t minus two. अगर हम इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं तो ये फिफ्टीन टी और ये माइनस थर्टी, तो ten t is equal to fifteen t minus thirty, और ये माइनस का थर्टी है इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और ये प्लस का है उस तरफ जाके माइनस का, तो thirty is equal to fifteen t minus ten t is equal to आपका क्या हो जाएगा, five t is equal to thirty. तो टी किसके बराबर हो जाएगा, टी बराबर हो जाएगा thirty upon five is equal to six hours. तो टी कितना है, सिक्स आवर्स। तो इसी तरह अगर टी सिक्स आवर्स है तो डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस आपका कितना हो जाएगा, यहां से distance x is equal to ten t है तो टी की वैल्यू तो आ गई हमारे पास सिक्स, तो कितना हो जाएगा distance sixty kilometres, x is equal to sixty kilometres. पर सवाल यह है कि अब उसको पहुंचना है एक बजे, एक बजे मतलब जितना टी है उसमें से एक घंटा कम, दो बजे से एक घंटा कम, मतलब टी माइनस वन, मतलब हमें अब हमारा क्या होगा, टाइम कितना होगा, पहले छह घंटे थे, छह घंटे में वो पहुंच रहा है दो बजे, तो पाँच चार घंटे में वो पहुंच रहा है दो बजे, तो पांच घंटे मतलब आपका डिस्टेंस कितना, आपको स्पीड निकालनी है, speed is equal to distance, distance आपका कितना है sixty divided by t minus one, क्योंकि आपको पहुंचना है एक बजे, पहले हम बारह बजे पहुंच रहे थे तो हमने क्या किया था, माइनस टू किया था, अब हम एक बजे पहुंच रहे हैं तो माइनस वन, तो सिक्सटी डिवाइडेड बाय सिक्स कितना है, टी कितना है six minus one, sixty upon five, और सिक्सटी अपॉन फाइव का मतलब ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर आपकी स्पीड। और हम ऑप्शंस को देखें तो ये थर्ड वाला जो ऑप्शन है, so this is your right answer, third one, twelve kilometres per hour के हिसाब से अगर वो चलेगा तो वो एक बजे पहुंच जाएगा। I guess आपको ये समझ आ गया होगा। Thank you very much.